करक रासी आज का रासी फल यानि की 26 नवंबर का रासी फल तो नमशकार मित्रों आप सफी का बहुत बहुत स्वागत है करक तुलाय स्पेशल में तो आईए आज का वीडियो सुरू करते हैं और जानते हैं पूरे विस्तार से आपके आज के दिन के बारे में दोस्तों वीडियो को आप पूरा देखें लाश्ट तक क्योंकि वीडियो के लाश्ट में मैं आपके लिए आज का उपाय भी बताऊंगा जिस उपाय को फॉलो करके आप अपने आज के दिन को अच्छा बना सकते हो आज तिथी है अमावस्या, नक्षत्र है विशाखा, पक्ष है किर्ष्ण पक्ष और दिन है मंगलवार आज सुर्जुदे होगा अच्छी बावन में और सुर्जास्त होगा पांच चौविस में आज चंद्रोदय नहीं होगा लेकिन चंद्रास्त होगा पांच बज़ के बाइस मिनट में और आज दिन है दस घंटे 32 मिनट 18 सेकेंड का और अभी महिना चल रहा है मार्ग सिर्ष य और असुभकाल है 58 से 49 के बीच में उसके बाद रहुकाल सुरू होता है दो 46 से 45 तक और दिसासूल है आज उत्तर दिसा की और तो ये था आज का पंचांग तो अब हम आगे बढ़ते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप जन्म कुंडली के लिए हस्तरेखा के लिए या आपक लाइफ में कहीं कोई दिकत हो उसके समाधान के लिए अगर आप मुझसे बात करना चाहते हो तो आपके सामने मेरा नमबर लिखा हुआ है इस नमबर पर आप वाटसेप कर लें कॉल बिलकुल भी न करें अगर आप वाटसेप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी और अगर कॉल करते हो तो मेरे से बात नहीं हो पाएगी तो आप सिर्फ और सिर्फ वाटसेप ही करें तो आएए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं पूरे बिस्तार से मित्रों सबसे पहला है आपका धन्शंपत्ति इस लिहाज से आज का दिन बेहतर रहेगा आपके पास धन की आज कहीं कोई कमी नहीं रहने वाली है आज आप जो भी कार्ज करोगे उस कार्ज में आपको धन का फाइदा होगा और तो और आज अगर आप अपने कामकार्ज में धन का निवेश करते हो तो उस निवेश के माध्यम से आपको धन का लाफ काफी ज्यादा होगा और उससे आप काफी ज्यादा मजबूत होंगे आर्थिक रूप से ये आपके लिए काफी बहतर होने वाला है उसके बाद है श्वास्त श्वास्त के लिहाज से आज का दिन न ज आदा खराब है आज के दिन अपने स्वास्त का आप खास ख्याल लखें और तनाव न लें अगर आप तनाव लेते हो तो इससे आपका आज का दिन खराब हो जाएगा आज का आपका स्वास्त खराब हो जाएगा फिर आप कोई भी कार्ज नहीं कर पाओगे तो अगर ज्यादा बेहतर नहीं रहने वाला है आज घर परिवार वालों के साथ आपका रिष्टा ज्यादा अच्छा नहीं रहेगा हो सकता है घर के ही किसी मिम्बर के शाथ आज आज आपका बहस हो जाए और उनके वाजा से आपको थोड़ा बहुत तनाब हो जाए जो करने का प्रयासा अप ना करें लेकिन ये आज हो सकता है अब है आपका प्रेम शम्बंध लेकिन उससे पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें और वीडियो के नीचे एक अच्छा सा प्यरा सा कमेंट कर दे, कमेंट करने की बाद आप उपर आएं और करक तुलायास विसल को सब्सक्राइब भी कर ले, शाथ हैं साथ घंटे को ओन कर ले, और वीडियो को पुरा देखने की बाद आप सेयर भी कर दे, मित्रों प्रेम शंबंध के लिहाद से आज का दिन अच्छा रहेगा बेहतर रहेगा आज आपके और आपके प्रेमी के बीच रिस्ता बहुत मजबूत होगा आज के दिन को आप लोग पूरा इंजोई करने वाले हो दिन में कहीं कोई बाधा आज नहीं आने वाली है उसके बाद है बेवशाई बेवशाई के लिहाद से भी आज का दिन काफी उत्तम है शांदार है आज आपके कामकाज में आपको बहुत फाइदा होगा अगर आप एक बेपारी हो तो आपको भी आपके कामकाज में काफी ज्यादा फाइदा देखने एक व अजबूत होगा आज अगर आप लोग कहीं बाहर घूमने जाते हो तो ये दिन आपके लिए एक यादगार दिन बन जाएगा और ये दिन आप लोगों को हमेशा याद रहेगा अब है आपका आज का उपाय आज की दिन आप हडी मुंग का खाने में उप्योग करें ये आपक कि दी ये आपके आपके लेग्र को हमें आपके हो लोगों कूमने इस डिया मुंग करें आपके डास फ। कि उंके जीमगार लोग patience यें आंब के लागया में आपके इस में आपके पgesch λ rockets ये रहे इस आतका शो हम है ये